नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोग का मेरे चैनल शुक्लाजी टेक में तो आज जानते हैं टॉप थ्री स्टेंज वेबसाइट जिने देख के आप चौक जाएंगे इन वेबसाइट का कॉंसेट बहुत ही अजीब सा है आप समझ नहीं पाएंगे इसमें क्या हो रहा है तो शुरू करते हैं नमबर थ्री से नमबर थ्री बहुत ही इंट्रेस्टिंग है इस वेबसाइट का नाम है map.norscorp.com इन सब वेबसाइट का लिंक मेंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और nors.com एक वैसी वेबसाइट है जिसमें आप रियल टाइम देख सकते हैं कौन सी जगे से कौन सा बंदा हैकिंग कर रहा है ये वेबसाइट भी एक हैकर ने बनाई है और इस वेबसाइट में अच्छे-च्छे हैकर पकड़े गए है ये वेबसाइट रियल टाइम में बताती है किस समय कौन सी कंट्री से कौन सा बंदा कहां पर अटैक कर रहा है और आप देख सकते हैं इसमें उनके आई-पी एड्रेस उनके नाम उनके पोर्ट अच्छे-च्छे हैकर इससे नहीं बच पाएं और बहुत ही इंट्रेस्टिंग वेबसाइट है इसको हमने रखा है नमबर थ्री पे बढ़ते हैं नमबर थू पे वेबसाइट का नाम है zoomquilt.com तो दोस्तो यह वेबसाइट आप देखी रहोंगे इस वेबसाइट में जो इमेज आप देख रहे हैं उसके बाद वो इमेज जूम होती रहेगी होती रहेगी होती रहेगी ऐसा करते करते उसी के अंदर एक और इमेज आएगी फिर वो जूम होगी उसके अंदर एक और इमेज आएगी ये सिरीज इसमें चलती रहेगी और ये never ending loop है ये कभी खतम नहीं होने वाला अच्छे अच्छे लोग इसको देखके चौक गए है ये website बहुत ही अजीव है आप देखते जाएंगे जितनी ये जूम होगी उतना ही एक इमेज दूसरे इमेज से connected है ऐसा एक loop चल रहा है जो कभी बन नहीं होगा और ऐसा बोला जा रहा है कि अगर ये website का loop चलता रहे और images चलती रहें तो आप 10 साल तक भी देखते रहेंगे तब ये रुकेगा नहीं अलग-अलग images आती रहेंगे और आप देखते रहेंगे तो इसको रखा है हमने number 2 पे इसका नाम है zoomquilt.com और इन सब website के नाम description में दे गए हैं अब देखते हैं number 1 पे हमने रखा है pointer pointer.com तो दोस्तों ये क्या है इस website में जहां भी अब आपनी mouse से click करेंगे वहीं पर एक image load होगी जिसमें एक बंदा उसको पॉइंटर की तरफ पॉइंट कर रहा होगा अब देखिए मैं pointer अपना दूसरी जगे लेके जाता हूँ अब हम बेट करने हैं image load होने का और ये देखिए दुबारा हमारे pointer की तरफ कोई point कर रहा है इसलिए website का नाम रखा गया है pointer pointer.com और दोस्तों मैंने इस website को पूरा चेक कर लिया आप कहीं पर भी अपना pointer लेके जाते हैं तो वैसी image आएगी ये देखिए अब मैं फिर इसको move करता हूँ कहीं भी अपने स्क्रीन में ये किसी भी कोने में आप लेके जाएंगे तो उसी pointer की तरफ ये image point करेगी इस website में भी artificial intelligence का use करा गया है और आप इसको खुँच चेक कर सकते हैं बहुत अच्छी website है pointer pointer.com इसको हमने रखा है number one पे इसी के साथ ये वीडियो खतम होती है दोस्तो फ्लीज भूलिये मत मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए शुक्ला जी टेक फिर मिलते हैं ऐसी एक वीडियो के साथ तब तक के लिए अलविदा धन्यवाद